मित्रों, सतयुग में ध्यान से, त्रेता युग में यज्ञ से और द्वापर में पूजन से भगवान प्रसन्न होते हैं। परंतु कलयुग में केवल राम का नाम ही एक आधार है, क्योंकि कलयुग में यज्ञ, जप, तप हो ही नहीं सकता है, करना ही संभव नहीं है, इसलिए एक ही सिर्फ़ राम का नाम जपना है। एक नाम काम तरु काल कराला, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अश्वमिरत शमन सकल जग जाला, जय सिया राम, जय जय हनुमान। राम नाम कलि अभिमत दाता, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अहित परलोक लोक पितु माता, जय सिया राम, जय जय हनुमान। ऐसे कराल कलयुग के काल में तो नाम ही कल्प वृक्ष है, जो स्मरण करते ही संसार के सब जंजालों का नाश कर देने वाला है। कलयुग में यह राम नाम जो है मनोवांछित फल देने वाला है, परलोक का परम हितैषी और इस लोक का माता पिता है। अर्थात परलोक में भगवान का परम धाम देता है और इस लोक में माता पिता के समान सब प्रकार से पालन और रक्षण करता है। अनहि कलि करम न भगति विवेकु, जय सिया राम, जय जय हनुमान। राम नाम अवलंबन एकु, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अकाल नेमि कलि कपट निधानु, जय सिया राम, जय जय हनुमान। नाम सुमति समरथ हनुमानु, जय सिया राम, जय जय हनुमान। कलयुग में न कर्म है, न भक्ति है और न ज्ञान ही है। राम नाम ही एक आधार है। कपट की खान कलयुग रूपी काल नेमी के मारने के लिए राम नाम ही बुद्धिमान और समर्थ श्री हनुमान जी है। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभु।